हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे और घर पर खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। आइए आज आपका अध्याय पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन आगे पढ़ते हैं। एक ठोस का एक आकार से दूसरे आकार में रूपांतरण। निश्चित रूप से आपने मोमबत्तियाँ अवश्य देखी होंगी। सामान्यतः ये बेलन के आकार की होती हैं। आपने पशुओं के आकार की भी कुछ मोमबत्तियाँ देखी होंगी। ये किस प्रकार बनाई जाती हैं? यदि आप किसी विशिष्ट प्रकार की मोमबत्ती बनाना चाहते हैं तो आपको एक धातु के बर्तन यानी पात्र में मोम को तब तक गर्म करना पड़ेगा जब तक वह पूर्णतः द्रव में ना बदल जाए। फिर आप इसे एक अन्य ऐसे बर्तन या पात्र में सांचे में डालेंगे जिसका आकार वही होगा जिस आकार की आप मोमबत्ती बनाना चाहते हैं। उदाहरणतः एक ठोस बेलन के आकार की मोमबत्ती लीजिए, इसे पिघलाइए तथा पिघली हुई पूरी मोम को खरगोश के आकार वाले एक सांचे में डाल दीजिए। ठंडा करने पर आपको खरगोश के आकार की मोमबत्ती प्राप्त हो जाएगी। नई मोमबत्ती का आयतन वही होगा जो पहली मोमबत्ती का था। यही बात हमें तब भी याद रखनी चाहिए जब हम एक ठोस को अन्य आकार के एक दूसरे ठोस में परिवर्तित होते हुए देखते हैं, अथवा जब कोई द्रव पदार्थ एक आकार के बर्तन से एक अन्य आकार में बर्तन में डाला जाता है। उपरोक्त चर्चा को समझने के लिए आइए हम कुछ उदाहरण लें। आइए देखते हैं। पहला उदाहरण, मॉडल बनाने वाली मिट्टी से ऊंचाई 24 सेंटीमीटर और आधार त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाला एक शंकु बनाया गया है। एक बच्चे ने इसे गोले के आकार में बदल दिया। गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। शंकु का आयतन कितना होता है? एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. इसमें हमने मान रख दिया एक बटा तीन गुना पाई गुना छः गुना छः गुना चौबीस सेंटीमीटर क्यूब। यदि गोले की त्रिज्या आर है तो उसका आयतन होगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब.
चूँकि शंकु के रूप में और गोले के रूप में मिट्टी के आयतन बराबर हैं, इसलिए चार बटा तीन पाई आर क्यूब बराबर होगा एक बटा तीन गुना पाई गुना छः गुना छः गुना चौबीस। इस प्रकार हम देखते हैं, देखिए पाई से पाई कैंसिल हो गया, तीन से तीन कैंसिल हो गया। इस प्रकार हमने इसको हल करके आर क्यूब बराबर आया तीन गुना तीन गुना चौबीस। इसको हम देखते हैं, हम लिख पाएंगे तीन की घात तीन गुना दो की घात तीन। इस प्रकार आर का मान आएगा तीन दूनी छः, अतः गोले की त्रिज्या छः सेंटीमीटर है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दूसरा उदाहरण, पानी से पूरी भरी हुई एक अर्धगोलाकार टंकी को एक पाइप द्वारा तीन चार बटे सात लीटर प्रति सेकंड की दर से खाली किया जाता है। यदि टंकी का व्यास तीन मीटर है तो वह कितने समय में आधी खाली हो जाएगी? पाई बराबर बाईस बटा सात लीजिए। ठीक है बच्चों, अर्धगोलाकार टंकी की त्रिज्या हमें दी हुई है तीन बटा दो मीटर, अतः टंकी का आयतन होगा दो बटा तीन गुना बाईस बटा सात गुना तीन बटा दो की घात तीन। इसको हल करके हम पाते हैं निन्यानवे बटा चौदह मीटर क्यूब। उस पानी का आयतन जिसे खाली किया जाना है बराबर होगा एक बटा दो गुना निन्यानवे बटा चौदह या निन्यानवे बटा अट्ठाईस गुना एक हज़ार। इस प्रकार निन्यानवे हज़ार बटा अट्ठाईस लीटर। अब पच्चीस बटा सात, ये देखिए तीन चार बटा सात, सात ये इक्कीस, इक्कीस और चार हुआ पच्चीस बटा सात। इस प्रकार पच्चीस बटा सात लीटर पानी खाली होता है एक सेकंड में, इसलिए निन्यानवे हज़ार बटा अट्ठाईस लीटर पानी खाली होगा निन्यानवे हज़ार बटा अट्ठाईस गुना सात बटे पच्चीस सेकंड में, अर्थात सोलह दशमलव पाँच मिनट में। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
आपकी प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन का पहला प्रश्न। जब तक अन्यथा ना कहा जाए, पाई का मान बाईस बटा सात लीजिए। पहला प्रश्न कहता है, त्रिज्या चार दशमलव दो सेंटीमीटर वाले धातु के एक गोले को पिघलाकर त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाले एक बेलन के रूप में ढाला जाता है। बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। धातु के गोले की त्रिज्या हमें R1 दी हुई है चार दशमलव दो सेंटीमीटर। बेलन की त्रिज्या R2 बराबर है चार दशमलव दो सेंटीमीटर, माना बेलन की ऊंचाई h है। प्रश्न के अनुसार गोले का आयतन बराबर होगा बेलन का आयतन। ठीक है, तो इसका हमें सूत्र पता है चार बटा तीन पाई आर वन क्यूब बराबर हुआ pi R two square H के। अब हम इसमें मान रख देते हैं, चार बटा तीन गुना ये हुआ पाई पाई हमने यहाँ कैंसिल कर दिया, ये आया चार बटा तीन गुना चार दशमलव दो की घात तीन बराबर हुआ छः की घात दो गुना एच। इस प्रकार हमने एच का मान निकाला चार गुना चार दशमलव दो गुना चार दशमलव दो गुना चार दशमलव दो बटा तीन गुना छः गुना छः, जो बराबर होगा दो दशमलव सात चार सेंटीमीटर के। अतः बेलन की ऊंचाई बराबर होगी दो दशमलव सात चार सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर त्रिज्याओं वाले धातु के तीन ठोस गोलों को पिघलाकर एक बड़ा ठोस गोला बनाया जाता है। इस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। पहले गोले की त्रिज्या R1 हमें 6 सेंटीमीटर दी है, दूसरे गोले की त्रिज्या R2 8 centimetre और तीसरे गोले की त्रिज्या R3 10 centimetre. प्रश्न के अनुसार तीन ठोस गोलों का आयतन बराबर होगा नए गोले का आयतन के बराबर। चार बटा तीन पाई कोष्टक में R one cube plus R two cube plus R three cube बराबर होगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब. अब ध्यान से देखिए, पाई से हमने पाई काट दिया और चार बटा तीन को भी चार बटा तीन से काट दिया। अब ध्यान से देखिए आर वन कितना है, छः, तो छः की घात तीन प्लस आठ की घात तीन प्लस दस की घात तीन बराबर होगा आर क्यूब के। छः की घात तीन मतलब दो सौ सोलह और आठ की घात तीन होता है पाँच सौ बारह प्लस दस की घात तीन हुआ एक हज़ार। ठीक है, अब ये हमें बराबर आएगा आर क्यूब के। इसको हम जोड़ लेते हैं, दो सौ सोलह, पाँच सौ बारह और एक हज़ार, हाँ एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। तो आर की घात तीन बराबर है एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। इस प्रकार आर बराबर हुआ वर्गमूल तीन सत्रह सौ अट्ठाईस, जो होता है बारह सेंटीमीटर के बराबर। इस प्रकार नए गोले की त्रिज्या हमें मिलेगी बारह सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। तीसरा प्रश्न, व्यास सात मीटर वाला बीस मीटर गहरा एक कुआँ खोदा जाता है और खोदने से निकली हुई मिट्टी को समान रूप से फैलाकर 22 मीटर गुना 14 मीटर वाला एक चबूतरा बनाया जाता है। इस चबूतरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। कुएँ की त्रिज्या हमें दी हुई है सात बटा दो मीटर, कुएँ की गहराई भी दी हुई है 20 मीटर। चबूतरे की लंबाई 22 मीटर, चबूतरे की चौड़ाई 14 मीटर। माना चबूतरे की ऊंचाई h हम ले लेते हैं। अब देखिए इसको कुछ आकृति से ऐसे समझ लेते हैं। ये हमारा कुआँ है और इसकी जो मिट्टी निकलती है इससे हमें एक हमें इस प्रकार का चबूतरा बनाना है जिसकी हमें एच हाइट निकालनी है, ऊंचाई निकालनी है। ठीक है, आइए देखते हैं कैसे करेंगे। पाई आर स्क्वायर एच बराबर है बाईस गुना चौदह गुना एच। ध्यान से देखिए, पाई का मान है बाईस बटा सात, आर है सात बटा दो गुना सात बटा दो, एच हमें दिया हुआ है बीस बराबर है बाईस गुना चौदह गुना एच। अब देखिए ये हम हल करेंगे, हमें मिलेगा सात सौ सत्तर बराबर है बाईस गुना चौदह गुना एच के।
और इस प्रकार हमें एच निकालेंगे 770 बटा बाईस गुना चौदह। इसको हल करके हम पाते हैं एच आएगा पाँच बटा दो मीटर। अतः चबूतरे की ऊंचाई आएगी दो दशमलव पाँच मीटर। ठीक है बच्चों, सरल था ना? आइए अगला प्रश्न करते हैं। व्यास 12 सेंटीमीटर और ऊंचाई 15 सेंटीमीटर वाले एक लंब वृत्तीय बेलन के आकार का बर्तन आइसक्रीम से भरा हुआ है। इस आइसक्रीम को ऊंचाई 12 सेंटीमीटर और व्यास 6 सेंटीमीटर वाले शंकुओं में भरा जाना है, जिनका ऊपरी सिरा अर्धगोलाकार होगा। उन शंकुओं की संख्या ज्ञात कीजिए जो इस आइसक्रीम से भरे जा सकते हैं। देखिए, इसको हम कुछ ऐसे समझ लेते हैं। इसमें आइसक्रीम भरी हुई है और इस आइसक्रीम को हमने ये देखिए अर्धगोलाकार ऊपर है। इस प्रकार की हमें शंकु के आकार और अर्धगोलाकार इस तरीके की हम मान लेते हैं कि हमारे पास एन हमें संख्या निकालनी है तो शंकुओं की संख्या हम एन ले लेते हैं। अब देखिए बेलन की त्रिज्या आर वन हमें कितनी दी है? बारह बटा दो यानी छः सेंटीमीटर। बेलन की ऊंचाई कितनी दी है? पंद्रह सेंटीमीटर यानी ये पंद्रह सेंटीमीटर है और ये छः सेंटीमीटर है। शंकाकार भाग की ऊंचाई कितनी हमें दी हुई है? बारह सेंटीमीटर और शंकाकार भाग की त्रिज्या are to हमें दी हुई है तीन सेंटीमीटर। ठीक है, अर्धगोलाकार भाग की त्रिज्या are to हुई तीन सेंटीमीटर, माना शंकुओं की संख्या एन है। अब देखिए इसका जो आयतन है वो कितनी शंकुओं में भरा जा सकता है, हमें निकालना है। आइए इसको हल करते हैं। इसलिए बेलन का आयतन बराबर होगा एन गुना शंकु का आयतन प्लस अर्धगोले का आयतन। इसका हम सूत्र जानते हैं, pi R one square H one बराबर है एन कोष्टक में एक बटा तीन pi R two square H two. ये हुआ शंकु का आयतन और अर्धगोले का आयतन हुआ दो बटा तीन पाई are to cube. इसका हमने मान रख दिया। देखिए पाई हमने उभयनिष्ठ निकाला और उसको कैंसिल कर दिया। हमारे पास बचेगा आर वन स्क्वायर यानी छः गुना छः गुना पंद्रह बराबर हुआ एन गुना एक बटा तीन। यहाँ पे हमें आर दिया है तीन, तो तीन गुना तीन हुआ नौ गुना बारह प्लस दो बटा तीन गुना आर का मान हमें तीन सेंटीमीटर दिया है तो तीन की घात तीन। इसको हम हल कर लेते हैं। ये आएगा छत्तीस गुना पंद्रह बराबर है एन गुना ये होगा छत्तीस प्लस अट्ठारह। इस प्रकार एन का मान हुआ छत्तीस गुना पंद्रह बटा चौवन। एन हुआ दस के बराबर। हम इसको हल करेंगे तो हम देखेंगे शंकुओं की संख्या हमें दस मिलेगी। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। बत्तीस सेंटीमीटर ऊंची और आधार त्रिज्या 18 सेंटीमीटर वाली एक बेलनाकार बाल्टी रेत से भरी हुई है। इस बाल्टी को भूमि पर खाली किया जाता है और इस रेत की एक शंक्वाकार ढेरी बनाई जाती है। यदि शंक्वाकार ढेरी की ऊंचाई 24 सेंटीमीटर है तो इस ढेरी की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, आइए अब इसको हल करते हैं। हमारे पास सूत्र है pi R one square H one बराबर है एक बटा तीन pi R two square H two के। अब देखिए पाई से हमने पाई कैंसिल कर दिया और ये हुआ आर वन कितना था अठारह, अठारह गुना अठारह गुना बत्तीस बराबर हुआ एक बटा तीन गुना are to square गुना चौबीस। इस प्रकार हमें are to square का मान निकालना है तो अठारह गुना अठारह गुना बत्तीस ये हमारा ऊपर आ गया और नीचे हमारे पास बचा आठ। देखिए तीन से हम चौबीस को काट देंगे तो आठ तीन चौबीस, आठ से हम भाग देंगे तो ये हो जाएगा अठारह गुना अठारह गुना दो गुना दो। इस प्रकार are to कितना आएगा अठारह गुना दो यानी छत्तीस सेंटीमीटर। तो तिर्यंक ऊंचाई निकालेंगे हम पाइथागोरस प्रमेय द्वारा, जो होगी वर्गमूल छत्तीस का वर्ग प्लस चौबीस का वर्ग, जो हम हल करके निकालेंगे कितना आएगा एक हज़ार दो सौ छियानवे प्लस पाँच सौ छिहत्तर और इसको हम जोड़ देंगे तो आएगा एक हज़ार आठ सौ बहत्तर और हल करके हम देखते हैं ये आएगा बारह वर्गमूल तेरह सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अतः ढेरी की त्रिज्या छत्तीस सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई बारह गुना वर्गमूल तेरह सेंटीमीटर है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
प्रश्न आठ, एक किसान अपने खेत में बनी 10 मीटर व्यास वाली और 2 मीटर गहरी एक बेलनाकार टंकी को आंतरिक व्यास 20 सेंटीमीटर वाले एक पाइप द्वारा एक नहर से जोड़ता है। यदि पाइप में पानी 3 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से बह रहा है तो कितने समय बाद टंकी पूरी भर जाएगी? पाइप की त्रिज्या R1 हम ले लेते हैं, कितनी दी हुई है बच्चों? 20 बटा दो सौ यानी शून्य दशमलव एक मीटर। पाइप के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम जानते हैं पाई आर वन स्क्वायर होता है और जो बराबर है पाई गुना शून्य दशमलव एक की घात दो। इस प्रकार ये बराबर हुआ शून्य दशमलव शून्य एक पाई मीटर क्यूब। पानी की चाल हमें दे रखी है तीन किलोमीटर प्रति घंटा, यानी तीन को एक हज़ार से हम गुणा करेंगे तीन हज़ार बटा साठ, यानी पचास मीटर प्रति मिनट। पाइप द्वारा एक मिनट में बहे पानी का आयतन बराबर होगा पचास गुना शून्य दशमलव शून्य एक पाई, यानी शून्य दशमलव पाँच पाई मीटर क्यूब। ठीक है, आइए पाइप द्वारा टी मिनट में हमें समय निकालना है तो हमने मान लिया टी मिनट में बहे पानी का आयतन टी गुना शून्य दशमलव पाँच पाई मीटर क्यूब है। बेलनाकार टंकी की त्रिज्या are to हमें दे रखी है पाँच मीटर, बेलनाकार टंकी की ऊंचाई एच टू है दो मीटर। माना टी मिनट में पूरा टैंक भर जाएगा, इसलिए टी मिनट में पाइप द्वारा बहे पानी का आयतन बराबर होगा बेलनाकार टंकी का आयतन के। इस प्रकार टी गुना शून्य दशमलव पाँच पाई बराबर है पाई गुना are to square Guna H two. यहाँ देखिए पाई से पाई कैंसिल कर दिया, टी गुना शून्य दशमलव पाँच बराबर हुआ पाँच गुना पाँच गुना दो। इसको हम हल करेंगे तो हम पाएंगे टी आएगा सौ मिनट के बराबर, अतः सौ मिनट में पूरा टैंक भर जाएगा। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अभ्यास कीजिएगा। आइए अब समय है गृह कार्य का। पहला प्रश्न, क्रमशः आंतरिक और बाहरी व्यास चार सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर वाले एक धातु के गोलाकार खोल को पिघलाकर आधार व्यास आठ सेंटीमीटर के एक शंकु के आकार में ढाला जाता है।
इस शंकु की ऊंचाई है, पहला विकल्प है 12 सेंटीमीटर, दूसरा विकल्प है 14 सेंटीमीटर, तीसरा विकल्प है 15 सेंटीमीटर और चौथा विकल्प है 18 सेंटीमीटर। दूसरा प्रश्न, विमाओं उनचास सेंटीमीटर गुना तैंतीस सेंटीमीटर गुना चौबीस सेंटीमीटर के घनाभ के आकार के लोहे के किसी ठोस टुकड़े को पिघलाकर एक ठोस गोले के रूप में ढाला जाता है। गोले की त्रिज्या है, पहला विकल्प है 21 सेंटीमीटर, दूसरा विकल्प है 23 सेंटीमीटर, तीसरा विकल्प है 25 सेंटीमीटर और चौथा विकल्प है 19 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न, आधार व्यास 2 सेंटीमीटर और ऊंचाई 16 सेंटीमीटर वाले धातु के एक ठोस बेलन को पिघलाकर समान माप के 12 ठोस गोले बनाए जाते हैं। प्रत्येक गोले का व्यास है, पहला विकल्प है 4 सेंटीमीटर, दूसरा विकल्प है 3 सेंटीमीटर, तीसरा विकल्प है 2 सेंटीमीटर और चौथा विकल्प है 6 सेंटीमीटर। चौथा प्रश्न, ठोस को एक आकार से दूसरे आकार में बदलने पर नए आकार का आयतन, पहला विकल्प बढ़ जाता है, दूसरा विकल्प घट जाता है, तीसरा विकल्प वही रहता है, चौथा विकल्प दोगुना हो जाता है। है ना प्यारा प्रश्न? आइए अगला प्रश्न देखिए। आधार व्यास 1.5 सेंटीमीटर, ऊंचाई 0.2 सेंटीमीटर वाली धातु की वृत्ताकार चकतियों की संख्या ज्ञात कीजिए, जिनको पिघलाकर 10 सेंटीमीटर ऊंचाई और 4.5 सेंटीमीटर व्यास का एक ठोस लंब वृत्तीय बेलन बनाया जा सके। अगला प्रश्न, व्यास 5 मिलीमीटर वाले एक बेलनाकार पाइप के माध्यम से पानी 10 मीटर प्रति मिनट की दर से बह रहा है। आधार व्यास 40 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर गहरे एक शंकु के आकार के बर्तन को पाइप से भरने के लिए कितना समय लगेगा? बहुत ही रोचक प्रश्न है, अभ्यास कीजिएगा, आप कर पाएंगे। आइए अब देखते हैं सारांश। आज हमने सीखा कि जब एक ठोस का एक आकार से दूसरे आकार में रूपांतरण होता है तो उसका आयतन वही होगा जो पहले ठोस का था।
दूसरा, जब कोई द्रव पदार्थ एक आकार के बर्तन से एक अन्य आकार के बर्तन में डाला जाता है तो वह उस बर्तन का आकार ले लेता है, मगर आयतन वही रहता है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।